तो जहां एक तरफ इंग्लैंड, Brazil और Portugal world cup 2022 के क्वार्टर फाइनल से बाहर हो गए हैं, वहीं दूसरी तरफ france यहां पर सेमीफाइनल में एडवांस कर चुकी है। लेकिन इन चारों ही टीम्स के रिगार्डिंग एक चीज कॉमन है और वो है इनके मैनेजर्स के पोजीशन को लेकर अनसर्टेनिटी। अब जहां आने वाले टाइम में ऑलमोस्ट कंफर्म है कि सैंटोस अपनी पोस्ट से रेजिग्नेशन दे देंगे Portugal की टीम से। अब देखो, ये सबको पहले पता था कि france ने कंडीशन सेट कर रखी है कि अगर डिस्चैम्प्स सेमीफाइनल तक नहीं जाएगा तो वो रिजाइन करेगा और यहाँ पर Zidane ओवरटेक करेगा। लेकिन क्योंकि अब france सेमीफाइनल में जा चुकी है और पॉसिबली फाइनल तक भी जा सकती है, तो यहाँ पर अब फ्रेंच रिपोर्ट्स ये मानते हैं कि शायद से डिस्चैम्प्स यूरो 2024 तक कंटिन्यू कर सकते हैं, जिसने एक्चुअली में Zidane को नो मैंस लैंड में छोड़ दिया है। इसी के साथ अगर यहाँ पर इंग्लैंड की बात करें तो ये डिसीजन साउथगेट पे छोड़ा गया है कि उसको कंटिन्यू करना है नहीं। लेकिन एक काफी इंटरेस्टिंग खबर ये निकल के आई है कि Brazil से ऑफर गया है यहाँ पर कार्लो Ancelotti को। अब खैर इस पे Brazil के एसोसिएशन ने तो डिनाई कर दिया, लेकिन कार्लो Ancelotti कुछ रिपोर्ट्स की माने तो उन्होंने इस पे हाँ कही है कि यस, वो 2023 में मैड्रिड की जॉब को छोड़ के यहाँ पर Brazil ज्वाइन करने के लिए इंटरेस्टेड है।